स्वागती मेहो संधिया आईए नज़र जाते हैं आज की राशीपल और पंच्छांग पर बात करें अशुप समय की तुरह हुकाल दिन के दस बचकर चुए आलेस मिनट से तो दिन के बारा बचकर उनपचास मिनट तक इस समय कोई भी शुप कारें प्रारम करेंगे वो कारियर निर्विक नसंपन होगा बात करें अशुप समय की तुरह हुकाल दिन के दस बचकर चुए आलेस मिनट से तो दिन के बारा बचकर तेविस मिनट तक इस समय कोई भी शुप कारेंगे प्रारम ना करें नहीं तो आपके कारियों में दिक्कते और कटना यां आ सकती है हो सकता है आपका कारिय सफल नहूं इसलिए समय को टाले शुप समय का अंतिजार करें देशा शूल पश्चिम जो तिशी परामश के लिए संपर करें रगुनाद प्रसाच श्वास्ट्री जी से मुबाइल नमबर 953 555 111 पर रात्वी दस बजे सी 12 बजे तक निशूल जानती है आज का संपून राशी पल सबसे पहले बात करेंगे मिश्वाशी की मिश्वाशी की जय तक आज आपके घर में मांगले क्या उत्सविक कारिय हो सकता है अपनी परिवार के साथ आज आज आप खुश रहेंगे लंबी यात्रा भी हो सकती है वरशब राशी आज खर्च दिक होने की योग दिख रहें मत्रो और सोजिनों के साथ आनंद उल्लास प्राप्थ होगा सुन्दर वस्तराबूशन और भोजन का अफसर भी आपको प्राप्थ होगा दोपर के बाद सुआस्त का विशेश ख्याल रखे नितुन राशी आज रुके हुए कारी पूर्ण होंगे आपके परिवार का वातवरन उल्लास में रहेका श्वाररिक स्फूर्टी और मांसेक प्रसुर्णता का अनुभव होगा आर्टिक लाप होने की संभावना है करकराशी आज परिवार का वातवरन आनंदाई होगा वार्णी पर सयम रखने की और कुरोधना करने की अविश्यक्ता है परिजनों के साथ कुछ मनवटा हो सकता है शारडिक और मांसेक रूप से आप अस्वस्त रह सकते हैं सीहराशी आज कार्य समय से पूरे नहीं हो पाएंगे आप किसी भी सरकारी काम में पढ़ने से बचे बाहर के खानपान के आदत से स्वास्त भी कर सकता है कोई महत्रपूर निर्ने आज लेने से बचे कन्याराशी आज विद्यार्तियों के लिए समय अनुकूल है विवसाइक शित्र में सहकरीमियों का अच्छा सहियोक मिलेगा बविश्य के बारे में योजना बनाने के लिए समय उत्तम है एकागरता से कारी करने में सफलता प्राप्त होगी दुलाराशी आज पत्नी या प्रेमिका से विवात की स्थती बन सकती है साफधानी बनाय रखे और अपने करोध पन येंत्रन रखे दिन अनुकूल रहेगा ब्रिश्य कराशी आज लंबी यात्र करने का इरादा हो तो फलाल यात्र टाल दे बहतरोगा पशो से पूरी तरह साफधानी बनाय रखे बरे हुए जल में सोच समझ कर प्रवेश करे दनुराशी आज किसी अधिकारी वर्ग से भिढ़ना आपके लिए परिशानी का कारेंट बन सकता है पूरी तरह साफधानी बनाय रखे नया पाहन खरीदने का इरादा हो तो फलाल बदल दे बैतर होगा मकराशी आज नए कारी का प्रवर्म करने के लिए समय शुबे गूर्ड रहास्य और अध्यात्मिक्ता के प्रति आकर्शन पेदा होगा आज आज आपको आर्थिक रूप से लाब होने की संभावना है प्रियजनों के साथ मुलाकात होगी विरोधियों पर विज़े रखे दिन बहतर होगा लंबी याक्टा से परेश के लिए लगुनाथ प्रसाद शास्त्री जी से संबर्ख करें 9453555111 इस पर प्रति एक दिन व्राथि 10 से 11 बजे तक वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या कमेंट इस ट्रेक्शन में जरूर बताएं